हेलो एवरीवन, आज है 11 मई और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं South Indian Bank के बारे में। देखिए सोलह रुपए का ये शेयर है और मुश्किल से आज एक परसेंट की तेज़ी हमें यहाँ पर देखने को मिली। आज इस बैंक के क्वार्टर फोर के नतीजे आ चुके हैं और काफ़ी अच्छे रिजल्ट्स आए हैं, उसके बारे में इस वीडियो में हम बातचीत भी करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोज़ हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो South Indian Bank का शेयर सोलह रुपये का है। आज तकरीबन एक से डेढ़ परसेंट की तेज़ी बनी है यहाँ पर। एक महीने में अगर हम देखें तो सात परसेंट की तेज़ी है। अच्छी रफ्तार बनी थी, लेकिन पिछले कुछ दिनों से धीरे धीरे करके गिर रहा है। और कैसे तेज़ी गिरावट, तेज़ी गिरावट, तेज़ी गिरावट, गिरावट, फिर तेज़ी आज के दिन में। एक साल की अगर हम बात करें तो एक सौ तेरह परसेंट का ग्रोथ है, बेहतरीन तेज़ी इसने देखी। देखिए लंबे समय तक ये सात आठ रुपए की रेंज में अटका रहा, लेकिन जब फटा तो ऐसा फटा के बीस रुपए पर चला गया। लेकिन उसके बाद अगर आप देखो तो लगातार धीरे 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 करके जा रहा है ये नीचे की तरफ। अब आए हैं इनके नतीजे, और नतीजे भी ऐसे हैं कि हाईएस्ट एवर नेट प्रॉफिट है, तीन सौ तैंतीस करोड़ का नेट प्रॉफिट, और डिविडेंड भी पे किया है। देखिए ये वो कंपनी है जिसने लंबे समय से डिविडेंड पे नहीं किया है, और यहाँ पर अगर आप देखो तो तकरीबन तीन सौ चौंतीस करोड़ का इनको मुनाफा हुआ है, जो कि बेहतरीन चीज़ है। हाईएस्ट एवर नेट प्रॉफिट है कंपनी का, सॉरी बैंक का, in the history of bank. अगर हम बात करें तो last quarter, sorry last financial year में इसी क्वार्टर में दो सौ बहत्तर करोड़ का प्रॉफिट था, तो उसके मुकाबले प्रॉफिट बढ़ा ज़रूर है। उसके अलावा अगर हम देखें तो एनपीए, देखो ये बड़ी बात है, ग्रोस एनपीए जो है वो फाइव पॉइंट फोर्टीन परसेंट है इन मार्च क्वार्टर, जो इससे पहले दिसंबर क्वार्टर में फाइव पॉइंट फोर्टी एट परसेंट का था, मतलब घटा है, अच्छी बात है ये। नेट एनपीए भी घटा है, ये भी अच्छी बात है, वन पॉइंट एट्टी सिक्स परसेंट पर आ चुका है, जो पहले टू पॉइंट ट्वेंटी सिक्स परसेंट हुआ करता, वो भी क्वार्टर ऑन क्वार्टर इतना इंप्रूवमेंट आया है। यहाँ पर अगर हम बात करने जाए तो डिविडेंड, ये बड़ी बात है यहाँ पर कि तीस पैसे का डिविडेंड भी इसने पे किया है, और ये बड़ी बात है डिविडेंड को लेकर, क्योंकि इससे पहले अगर हम डिविडेंड की बात करने जाए तो इस बैंक ने जो डिविडेंड है वो इससे पहले अगर हम बात करें तो दो हज़ार उन्नीस में पे किया था, दो हज़ार उन्नीस में पच्चीस पैसे का पे किया था, दो हज़ार बीस, इक्कीस, बाईस तीन साल तक पे नहीं किया, लेकिन तेईस में तीस पैसे का डिविडेंड अनाउंस किया है, तो अच्छी बात है। और तो और अगर हम बात करने जाए तो आज वॉल्यूम्स भी अच्छे रहे हैं, एक करोड़ साठ लाख से भी ज़्यादा के वॉल्यूम्स देखने को मिले, अच्छी क्वांटिटी में शेयर ट्रेड हुए हैं। इतना ही नहीं, बेचने की सलाह कोई नहीं दे रहा है, मैं भी नहीं दूंगा, लेकिन हाँ अगर यहाँ से थोड़ा सा और ऊपर जाएगा तो बेचने की मौके बनेंगे। बाइंग की रिकमेंडेशन मेरी नहीं है अभी यहाँ पर, ठीक है, भले ही चौरासी परसेंट लोग कह रहे हैं कि खरीदारी करो, लेकिन मेरी बाइंग की रिकमेंडेशन यहाँ पर नहीं है। अगर हम बात करने जाए कम इस बैंक को लेकर तो आप देखिए इनके रेवेन्यू पहले बढ़ रहे थे, बाद में डिक्लाइन देखा हमने, 7,765 करोड़ से ईयर ऑन ईयर बेस पर डिक्लाइन आया है। प्रॉफिट अगर देखें तो प्रॉफिट फ्रंट पहले डिक्लाइन वाला था, लेकिन अभी बढ़ रहा है। अगर मैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर आपको दिखाने की कोशिश करूं तो रेवेन्यू हम देखें तो पहले बढ़ रहे थे, लेकिन लास्ट दिसंबर क्वार्टर में रेवेन्यू भी घटते नजर आए। और प्रॉफिट अगर हम देखें तो देखिए प्रॉफिट काफ़ी ऑड इवन तरीके से है। जैसे कि दिसंबर 2021 वाले क्वार्टर में 50 करोड़ का लॉस था, फिर 272 करोड़ का मुनाफा कमाया, फिर 115 करोड़, फिर 223 करोड़, फिर 103 करोड़, अभी 333 करोड़। उसके बाद के क्वार्टर में वापस शायद कम देखने को मिल सकता है। और यही वजह है कि एकदम जो कंटिन्यूटी है वो यहाँ पर देखने को नहीं मिल रही है। South Indian Bank के बारे में बात करी जाए तो 4.72 का इसका पी रेशो है और सस्ता है ये। सेक्टर पी 18 का है और 67% एनालिस्ट कहते हैं खरीदारी करो। जहाँ तक बात करें शेयर होल्डिंग की तो यहाँ पर बहुत कुछ है। प्रमोटर के पास कोई प्रमोटर है ही नहीं यहाँ पर, ठीक है। 2.72% है म्यूचुअल फंड्स के पास, जो पहले कुछ भी नहीं था। तो ये बड़ी बात है कि म्यूचुअल फंड्स ने एंट्री करी हुई है मार्च क्वार्टर में। दिसंबर तक म्यूचुअल फंड्स यहाँ पर थे ही नहीं। डोमेस्टिक की 6.88% की होल्डिंग ये भी बढ़ के मतलब घटी है, यहाँ पर 4.92 पर आई है। पहले 6.88 थी, अभी घट के आई है 4.92। इवन एफ ने भी बिकवाली करी है, 14.89% की होल्डिंग जो थी वो 14.58 पर आ गई। मतलब म्यूचुअल फंड्स पहले थे ही नहीं, उन्होंने एंट्री करी और बड़ी क्वांटिटी खरीदी, लेकिन उसके सामने एक बहुत बड़ी क्वांटिटी डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन ने बेची, एफ ने भी थोड़ी सी क्वांटिटी बेची। रिटेल और अदर की मिलाकर होल्डिंग बनती है 77.77, जिनमें से रिटेल इन्वेस्टर 49.48% की होल्डिंग लेकर बैठे हैं, जो पहले 50.20% की थी। मतलब थोड़ी सी क्वांटिटी रिटेल इन्वेस्टर्स ने भी यहाँ पर बेची है। देखिए जहाँ तक बात करी जाए बैंक्स को लेकर तो South Indian Bank जो रिजल्ट्स आए हैं वो ख़राब तो पहली चीज़ नहीं है, ख़राब तो यहाँ पर बिल्कुल भी नहीं है। रिजल्ट्स मेरे हिसाब से अच्छे रिजल्ट्स है, उतने ख़राब नहीं हैं और शायद इससे एक पुश यहाँ पर मिलना चाहिए। अगेन मैं कहूँगा जो पुश मिलेगा वो टेम्पररी पुश होगा, क्योंकि अगर मैं इसका ग्राफ ऑब्जर्व कर रहा हूँ तो इससे पहले भी जब बड़ी रफ्तार आई वापस गिरा, तेज़ी आई वापस गिरावट आई, तेज़ी आई गिरावट आई, अब वापस भागने की कोशिश कर रहा है। चौदह रुपये से ये लगातार ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है। टेम्पररी तेज़ी आपको डेफिनेटली यहाँ पर देखने को मिलेगी। और देखो अभी भी ना बैंकिंग सेक्टर में बहुत कुछ चल रहा है, जिसे छोटे बैंक्स दिक्कत में आ सकते हैं। जो कल जो कल मैंने एक वीडियो बनाया था कि किस तरीके से छोटे बैंक्स में प्रेशर है, क्योंकि जो लॉस है पहले क्या हो, पहले ये था कि जो एनपीए था, ठीक है, अगर मान लीजिए कि तीन तीन महीने तक उसकी रिकवरी नहीं होती है, मतलब मानो कि एक लोन दिया है, ठीक है, और अगर तीन महीने तक इंस्टॉलमेंट नहीं पे करते हैं तब जाके उसको एनपीए डिक्लेयर करा जाता है। लेकिन अब ऐसा नहीं है, अब आरबीआई कह रहा है कि आपको एडवांस में करना पड़ेगा।
और अगर ऐसा होता है तो जो इनका एनपीए है परसेंटेज वाइज कई सारी बैंकों का एक डेढ़ परसेंट तक बढ़ सकता है, और जब ऐसा होगा तो कहीं ना कहीं और फंड रेज करना पड़ेगा, तो दिक्कत आएगी। और छोटी बैंक पे दिक्कत ज़्यादा होगी क्योंकि उनकी ऑर्डर बुक छोटी होती है। जो बड़े बैंक्स होते हैं उनकी ऑर्डर बुक काफ़ी बड़ी होती है, तो ज़्यादातर उतना बड़ा असर वहाँ पे देखने को नहीं मिलता है। लेकिन जिनकी ऑर्डर बुक छोटी होती है उन बैंक पे दिक्कत आती है। और यही वजह है कि हमने कैनरा बैंक में और पंजाब नेशनल बैंक में कल गिरावट देखी थी। आज भले ही रिकवरी लौटी हो लेकिन गिरावट देखी थी। और देखो मार्च क्वार्टर के रिजल्ट्स अच्छे आएंगे, ये एक्सपेक्टेड था। ये मैं पहले भी बोल चुका हूँ कि मार्च क्वार्टर के रिजल्ट जो है वो अच्छे आएंगे, लेकिन उसके बाद का क्या, जून क्वार्टर और सितंबर क्वार्टर के जो रिजल्ट्स है वो डिसाइडिंग फैक्टर्स होंगे, क्योंकि जिस तरीके से इंटरेस्ट रेट बढ़ाए गए हैं कहीं ना कहीं डिमांड में श्रिंक आया है और वो एक्चुअली विजिबल होगा आपको जून क्वार्टर में कि कितना श्रिंक आया है। और यही वजह है कि मैं मान के चल रहा हूँ कि थोड़ा सा अभी कुछ दिनों की चांदनी है यहाँ पर, अभी भी है, डेफिनेटली है, और उसके बाद आपको कहीं ना कहीं एक श्रिंक नज़र आएगा और कुछ अनाउंसमेंट भी आएगी आरबीआई की तरफ से। और अगर वो अनाउंसमेंट आ गई जो मैंने एनपीए डिक्लेयर करने को लेकर बात करी यहाँ पर, तो कहीं ना कहीं एक दोबारा से एक श्रिंक आएगा, एक शेयर में गिरावट आएगी और तब खरीदारी के मौके ढूंढने चाहिए आपको। और अभी भी मैं मान के चल रहा हूँ कि जो असली इम्पैक्ट है वो जून क्वार्टर में, सितंबर क्वार्टर में उनके रिजल्ट्स में आपको देखने को मिलेंगे और वहाँ पर अगर गिरावट आएगी तब शेयर में। तो अभी देखो दो तीन महीने तक मुझे लगता है कि बीच-बीच में आपको अप्स एंड डाउन्स देखने को मिलेगी। तो यही वजह है कि अभी मेरी बाइंग की रिकमेंडेशन नहीं है। जब गिरावट आएगी यहाँ से और फर्दर तब आपको खरीदारी के मौके अभी ढूंढने चाहिए। लेकिन हाँ, अभी एक दो दिन की तेज़ी, अभी एक हफ्ते की तेज़ी मुझे लगता है कि शायद देखने को मिल सकती है यहाँ पर, लेकिन हाँ उसके बाद गिरावट भी आएगी, तो उसके लिए तैयार रहना। अगर आपके पास है तो रखे रहो, लेकिन अगर दोबारा ये अठारह उन्नीस की रेंज में जाता है तो प्रॉफिट टेकिंग के मौके ज़रूर बन जाएंगे। वीडियो को यहीं पर एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करें। चैनल पर अगर आप पहली बार हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और South Indian Bank के नतीजों के बारे में आप क्या सोचते हैं, बैंक के बारे में आप क्या सोचते हैं, वो भी आप मुझे कमेंट में लिख कर बता सकते हैं। Thank you.